तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ सुजुकी जिकसर SF250 100th anniversary के अफसर पे सुजुकी कमपनी द्वारा ये motorcycle इंडियन बाजार में लाँच की गई है इसका और प्राइस क्या पड़ता है इसका इंजन साउंड क्या है और सुजुकी कमपनी द्वारा इसमें क्या नहीं फीचर्स एड़ किये गए है साथ ही मैं आपको इसका सीटिंग पोश्ट डेमो करके भी दिखाने वाला हूँ तो वीडियो को शुरुआत करने से पहले मेरी छोटी से रिक्वेस्ट है जो लोग अभी तक में चनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो फटाफट में चनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आकन को प्रेस कर ले ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करे बाइक से लेटेड उसका नोटिफिकेशन आप लोग को उत्तुरत मिल जाए और अगर आप चाते ह अल्राइट दोस्तों आपके सामने पेश न्यू सुजुकी जिक्सर स्फ 250 यह 100 अनिवर्सरी एडिशन आप देख रहे हो सुजुकी कंपनी का जो 100 अनिवर्सरी एडिशन जो मार्केट में सुजुकी कंपनी द्वारा यह 250 CC की सेग्मेंट की यह मोट साइकल मार्केट में ल दुक्रार मिलेगा इसपर जो स्ट्रिक्रिंग कंपनी द्वारा की गई है सुजुकी आपको वाइड कलर से यह के इसी स्टार आपको इसमें लिखा हुआ इसके हैड वाईसर पर आपको साइड वाईसर मिलेंगे और हैडलाइड मैं आभी ओन करके साइड दिखा देता हूं और नीचे के तरफ आपको 300 mm का front disc brake मिलता है इसमें आपको पेटल डिस्क नहीं मिलते हैं और बाइब्रे के कैलिपर इसमें दिये हुए हैं और ये जो बाइक है ये dual channel ABS supported है और front का जो टार, front और back में जो टार्स मिलते हैं वो आपको MRF company के radial टार्स में मिलते हैं front का आपको टार्स में आपको दिखा देता हूं front में आपको 110, 70, 70 का tubeless टार, radial टार्स में आपको मिलता है front और back दोनों में और front में आपको 41 mm के आपको टेलिसोफिक फ्रॉक सस्पेंशन इसमें दिये हुए मिलते हैं अब मैं इसका आपको head light उन करके दिखा देता हूं यह देखो इसमें आपको fully LED head light setup इसमें दिया हुआ मिलेगा आप देख सकते हो और पीछे के side में आपको दिखा देता हूँ यह देखो पीछे के side में आपको यह आपको टेलाइट जो है वह आपको fully functional LED टेलाइट इसमें आपको दीवे मिलेंगे और side by side look में आपको इस बाइक का देखा रहा हूँ और मेरा बाइलोग यह देख लो यह रहा इस बाइक का back suspension इसमें आपको swing arm mono suspension आपको back में दिया हुआ मिल जाता है इसका जो silencer का जो setup है इसमें आपको double barrel silencer इसमें देखने को मिलता है आज silencer के उपर जो cover चढ़ाए गया है वह आपको chrome finish work इस पर मिलेगा और silencer का जो बीच का जो cover का जो color है वो matte black color इसमें मिलेगा और पीछे में देख लिजे पीछे में आपको MRF company के tire मिलता है और tire का जो size है वो है 150-67 का आपको tire मिलता है MRF radial tire इसमें दिया हुआ मिलता है और दोस्तों पीछे के तरफ आपको 220 mm का disc brake मिलता है और जैसा कि मैंने बताया इसमें आपको by brake के caliper और इसमें आपको dual channel अबिए supported और मेरा बाइलोग अब मैं आपको इसके इंजन की जनकारी में आपको देजता हूँ Suzuki company ने SF 250 में लगाया है 250 CC का single cylinder four stroke oil cool fuel injector with BS6 engine इसमें आपको लगावा मिलेगा और इसकी जो maximum power इसके इंजन का है वो है 26.5 bhp का इसमें आपको maximum power आता है और जो maximum torque जो इसका engine produce करेगा वो है 22Nm torque इसका engine produce करने वाला है इसमें आपको number of gear 6 मिल जाते हैं इसमें 6 gear इसमें आपको company द्वारा provide किया जाता है और दोस्तों bodygafi की sticker की बात की जाए तो सबसे पहले मैं आपको front से दिखा देता हूँ front में जो इसका जो bodygafi की stickering का जो work किया गिया है और जो paint job जो किया गिया है आप देख सकते हैं इसके headlight visor mask पे आप देख सकते हैं स्काइबू रंग का paint job company ने किया है और इस पे आप देख सकते हैं इसी स्टार का आपको यहाँ पर लोगो sticker form में दिया हूँ मिलेगा front mad guard पर आपको Suzuki की ब्रैंडिंग आपको sticker form में मिलेगी और इस तरब मैं आपको देखा देता हूँ इसका जो stickering है इसके silver white रंगा जो panel देख रहे हो ना फेरिंग पैनल इस पे आपको यह blue color और silver white color और red color से इसमें stickering company द्वारा किया हूँ मिलेगा और Moto GP से inspired यह bike है आप देख सकते हो basically यह जो bike edition जो Suzuki company ने market में निकाला है वो 100 anniversary edition है यह bike आप देख सकते हैं और इसके side by side जो panel के आप देख सकते हैं Suzuki का जो branding company ने किया है sticker form में जो की मुझे दूर से देखने पर आप देखोगे तो यह bike आपको Moto GP से inspired लगेगी देखने में दोस्तों यह देख लो यह रहा है इसके fuel tank पर लगा हूँ लोगो एसका यानि Suzuki का अपना लोगो का कलर है company ने change किया है यहां पर आपको एस यानि Suzuki का जो logo है वो 3D form में इसके fuel tank के side by side लगा हो मिलेगा और नीचे के तरफ जो इसका alloy wheel पर आपको यहां पर neon green नंकी श्ट्रीप पट्टी आपके इसके wheel पर दीवी मिलेगी और इसके alloy wheel के जो color है वह आपको दो color tune इसके alloy wheel पर किया हूँ मिलेगा देख सकते हो बीच में जो alloy wheel side by side आप देख रहो black color है glossy black color और यहां पर देखो यहां पर देख सकते हैं silver color का आपको यहां पर आपको paint job finish यहां पर इसके alloy wheel के यहां पर यहां पर गिया हुआ मिलेगा दोस्तों seat height की बात की जाए तो इसमें आपको split seat सपोर्ट मिल जाता है seat height इसमें आपको 800 mm का seat height मिलता है और compare किया जाए R15 यमा R15 version 3 से तो इसका जो seat comfort है वह आपको definitely R15 version 3 से ज्जाधा मिलने वाला है अल्राइट दोस्तों capital Suzuki के जो साहब भाईया है Suzuki Jixxer SF250 100 Anniversary Edition पर बैट के आपको seating posture डेमो करके दिखा देंगे ताकि आपको अंदाजा मिल जाए कि जब आप इस बाइक को बैट के राइड करोगे तो आपका पोश्चर सीटिंग पोश्चर किस प्रकार बनने वाला है साहब साहब बैट के देखा दीजे यह देखें साहब बैट के हाइड को जाधा है तो आप देख सकते हैं जब आप इस बाइक को बैट के राइड करोगे ना तो आपका जो सीटिंग पोश्चर है कुछ इस प्रकार बनने वाला है बात बाती अगर आप Suzuki के फैन हो Suzuki Jixxer के फैन हो तो इसी बात पर एक लाइक तो बनता है बास साथियों यह देख लिजें बैक सीट कोबल पाप देखोगे इसका जो पिलियन ग्रे बैंडिल है वो आपको ग्लॉसी ब्लू कलर में इसके उपर पिलियन ग्रे बैंडिल के उपर पेंट कंपणी ने किया है आप देख लो यह सुजुकी कंपणी ने इसका जो सीट कोबल है वो आपको सिल्वर वाइट कलर में दिया है और इसके उपर आपको 250 की ब्रैंडिंग कंपणी ने आपको ब्लू कलर में दी वी है जो की इसके कारेक्टर से एक तम हूब हूब मैच करता है और इस बाइक को एक स्पोर्टी इसका पतना में ऑन रोड प्राइस है बात बाकि आपके अपने अपने स्टेट में इसका ऑन रोड प्राइस क्या है उसे मालूम करने के लिए आप मुझसे कॉमेंट सेक्शन के जरी अपने स्टेट का नाम लिग करके ऑन रोड प्राइस मालूम कर सकते हैं मैं आपको कॉमे कि का मेटर आनकर के दिखा था उसकी भी जनकारी में आपको देता उं यह देखे लो बाइक का मीटर आन उचुका है इस बाइक के मीटर में एश विजुवल कोई चैंजिस नहीं है वही आपको फुली डिजिटल मीटर इसके बाइक पे दियावा मिलेगा सुसुकी जिकसर SF250 पे और इसके मीटर में जो भी जनकारियां होगी टोटल आपको डिजिटल फॉर्म में इसके मीटर में दीवी मिलेंगी जैसे गेर पोजिशन इंडिकेटर, आर्पियम के आर्पियम नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे डिजिटल मिलेगा, फ्यूल के डिजिटल है, घड़ी देखने के लिए क्लॉक है, किलो मीटर, सब कुछ आपको इसमें डिजिटल इसमें दिया हुआ मिलेगा, इसमें आपको सर्विस रिमेंडर भी आपको इसमें दिया हुआ मिलेगा इसके मीटर में, बा के तरफ आपको हाई और पियम अलर्ट की लाइट यह आपको इसके मीटर के उपर के साइड में आपको दीवी मिल जाएंगी और दोस्तों इंडिकेटर की बात की जाए तो इसमें एलेडी इंडिकेटर कंपणी ने नहीं दिया है इसमें आपको बल्बन डिफ्लेक्टर वाले इसके इसमें आपको इंडिकेटर लगे हुए मिल जाएंगे लो यह रहा इस बाइक का हैंडिल स्विच इसके हैंडिल स्विच में आपको इक तरफ मिलता है हाई बीम लो बीम का स्विच इंडिकेटर स्विच हार्न स्विच और उपर के तरफ आपको यलो कर में पास लाइ capacity है बारे लिटर के इसमें आपको fuel tank capacity मिलेगा और mileage की बात की जाए तो इसमें आपको 30 to 35 kmpl का mileage इसमें आपको इस bike में मिल जाएगा बात बाती जो mileage होता है वो आपके bike के रख रखाओ और आपके riding skill पर भी depend करता है दोस्तो इस bike का ground clearance है 165 mm का इसका ground clearance आएगा और इस bike का कुल वजन है इस bike का perks स् lav & ear 61 kg का इसका वजन आए और दोस्तो इसका जो wheelbase है वोहे 1345 mm का इसका wheelbase है और ये देखे, इस तरह आईए और इस तरह आप देखोगे तो इसमे आपको ओपन चेन ड्राइब का आपको function इसमें मिलता यारी कि इसमें आपको half chain guard दिया होँ, मिलेगा और एसेसरी के तोर पे आपको साड़ी गार्ड और रेर टारागर इसमें आपको by default company द्वारा लगा के दिया जाएगा Well दोस्तों I hope आपको इस वीडियो में Suzuki Jixxr SF250 100th Anniversary वाली जो एडिशन है मार्केट में जो Suzuki company द्वारा जो launch किया गया भारती बाजार में इसका टोटल आज आपको review video आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल गया आपको इसका total detail मैंने आपको बता दिया इस वीडियो के माध्यम से on road price भी बता दिया इसका engine sound भी सुना दिया और इस पर मैंने sitting posture डेमो करके भी दिखा दिया तो वीडियो आपको अच्छी लेगी तो लाइक करना चैनल पर पहली बार विजिट किये हैं आप तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आकन को प्रेस कर लेना और अगर आप चाहते हैं कि आपका भाई जल्दी तरक्की करे तो अपने समाम फ्रेंड के साथ मैं चैनल को वाट्सअप ग्रूप में शेर भी कर सकते हैं तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही जल्दी मुलाकात होगी आप लोग से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए दोईस भाई को इसाज़त लिए प्री राइट और अवाट अवाट राइड